बालोतरा शहर में सोमवार को थानाधिकारी ओम प्रकाश गोदारा ने पदभार ग्रहण किया। ओम प्रकाश गोदारा का जिला फलोदी से स्थानांतरित होकर यहां आए हैं। पहले ही दिन थानाधिकारी ने थाने का निरीक्षण करते हुए उन्होंने कानून व्यवस्था को लेकर जानकारी ली। थानाधिकारी गोदारा ने कहा कि इलाके में शांति व्यवस्था हमारी पहली प्राथमिकता होगी। आमजन को समय पर न्याय दिलाना एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने की पूरी पहल की जाएगी। थाना क्षेत्र में रात्रि गश्त, शराब तस्करी की रोकथाम एवं अपराधियों की धरपकड़ के लिए पुलिस पूरी मुस्तैदी से काम करेगी। आमजन में आपराधिक गतिविधियों पर अंकुश लगाने एवं क्षेत्र में शांति व्यवस्था बनाए रखने को लेकर शहरवासियों से सहयोग की अपील भी की। कानूनन अपराध करने वालों के खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाएगी। अगर कोई व्यक्ति कानून तोड़ता है तो उसके खिलाफ उचित कार्यवाही की जाएगी। उन्होंने कहा कि पुलिस का कार्य आमजन को परेशान करना नहीं है। किसी भी तरह के गैर कानूनी कार्य की सूचना देने वाले का नाम गोपनीय रखा जाएगा। अफवाहों से सावधान रहें एवं बाहरी व्यक्तियों को संरक्षण नहीं दें। क्षेत्र में कानून व्यवस्था को लेकर पुख्ता प्रबंध किए जाएंगे। अपराधियों में डर एवं पीड़ितों को न्याय दिलाना उनकी पहली प्राथमिकता है। थाना क्षेत्र में कानून व्यवस्था, महिला सुरक्षा एवं बाल सुरक्षा को लेकर विशेष ध्यान रखा जाएगा। चोरी की बढ़ती घटनाओं एवं नशाखोरी के सवाल पर उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ पुलिस विभाग द्वारा अभियान चलाकर निमित्त कार्यवाही जारी रहेगी और प्रभावी कार्यवाही करते हुए शीघ्र अंकुश लगाया जाएगा। थाने में आने वाले आम आदमी की समस्या को प्राथमिकता के साथ सुनकर समाधान के प्रयास किए जाएंगे। पचपदरा से संवाददाता बाबू भाई रायका की रिपोर्ट।